Vasant Panchami का आगमन माघ शुक्ल पक्षमी को Vasant Panchami अथवा वसंत पंचमी के नाम से जाना जाता है। Vasant Panchami वसंत ऋतु के आगमन का सूचक है। ऋतु गणना में चैत्र और वैशाख दो मास वसंत के हैं। कहते हैं कि ऋतुराज बसंत के अभिषेक और अभिनंदन के लिए शेष पांच ऋतुओं ने अपनी आयु के आठ दिन वसंत को समर्पित कर दिए। इसीलिए Vasant Panchami चालीस दिन पूर्व प्रकट हुई। यह तिथि चैत्र कृष्णा प्रतिपदा से 40 दिन पूर्व माघ शुक्ला पंचमी को आती है। Vasant Panchami कब है? वर्ष 2022 में Vasant Panchami 5 फरवरी शनिवार के दिन मनाई जाएगी। श्री पंचमी भी कहते हैं। भूमध्य रेखा का सूर्य के ठीक ठीक सामने आ जाने के आसपास का कालखंड है वसंत। वसंत भारत का ही नहीं, विश्व वातावरण के परिवर्तन का द्योतक है। संभव है कभी वृहद भारत में माघ के शुक्ल पक्ष में वसंत आगमन होता था और माघ शुक्ल पक्षमी को वसंत आगमन के उपलक्ष्य में अभिनंदन पर्व रूप में प्रस्थापित किया हो। इस तरह पंचमी बसंत आगमन की पूर्व सूचिका ही है। इसी कारण इसे श्री पंचमी भी कहते हैं। माँ सरस्वती का जन्मदिन। Vasant Panchami विद्या की अधिष्ठात्री देवी भगवती सरस्वती का जन्म दिवस भी है। इसीलिए इस दिन सरस्वती पूजन का विधान है। ज्ञान की गहनता और उच्चता का सम्यक परिचय इसी से प्राप्त होता है। पुस्तक धारिणी वीणा वादिनी माँ सरस्वती का यह then है कि जीवन के रहस्यों को समझने की सूक्ष्म दृष्टि प्रदान कर ज्ञान लोक से संपूर्ण विश्व को आलोकित करती है। इसीलिए सरस्वती पूजा तमसो मा ज्योतिर्गमय के आदर्श पर चलने की प्रेरणा देती है। प्राचीन काल में वेद अध्ययन का सत्र श्रावणी पूर्णिमा से आरंभ होकर इसी तिथि को समाप्त होता था। गत बीसवीं शताब्दी में Vasant Panchami को न तो विद्या का सत्र समाप्त होता था, न विद्याभ्यास के लिए मंगल दिन मानकर विद्या ज्ञान का आरंभ होता था। माँ शारदा की कृपा एवं आशीर्वाद के लिए सरस्वती पूजन अवश्य होता रहा है। रति कामदेव की पूजा का दिन। पौराणिक कोश के अनुसार Vasant Panchami रति और कामदेव की पूजा का दिन है। मादक महकती वासंती विहार में, मोहक रस पगे फूलों की बहार में, भंवरों की गुंजार और कोयल की कूक में मानव हृदय जब उल्लासित होता है तो उसे कंकणों का रणन, नुपुरों की रुंझुन, किंकणियों का मादक वन सुनाई देता है। मदन विकार का प्रादुर्भाव होता है तो कामिती और कानन में अपने आप यौवन फूट पड़ता है। वृद्धा स्त्री भी अद्भुत श्रृंगार सज्जा से आनंद पुलकित जान पड़ती है। दाम्पत्य और पारिवारिक जीवन की सुख समृद्धि के लिए रति और कामदेव की कृपा चाहिए, इसीलिए यह रति कामदेव पूजन का दिन माना जाता है।
वीर हकीकत राय का जन्मदिन। Vasant Panchami किशोर हकीकत राय का बलिदान दिवस भी है। सियालकोट अब पाकिस्तान का किशोर हकीकत मुस्लिम पाठशाला में पढ़ते थे। एक दिन साथियों से झगड़ा होने पर उन्होंने कसम दुर्गा भवानी की शपथ लेकर झगड़ा समाप्त करना चाहा। मुस्लिम छात्रों ने जो झगड़ा करने पर उतारे थे, दुर्गा भवानी को अपशब्द कहे। हकीकत स्वाभिमानी थे, बलवान भी थे। प्रत्युत्तर में फातिमा को अपशब्द कह दिए। फातिमा को अपशब्द कहने के अपराध में उसे मृत्युदंड या मुस्लिम धर्म स्वीकार करने का विकल्प रखा गया। किशोर हकीकत ने मुस्लिम धर्म स्वीकार नहीं किया। उसने हंसते हुए मृत्यु का वर्ण किया। वह दिन भी Vasant Panchami का दिन था। लाहौर में रावी का तट था और वहां सहस्त्रों हिंदू जमा थे। सबके सामने मुस्लिम शासक की आज्ञा से उस किशोर का सिर तलवार से काट दिया गया। रावी नदी के तट पर खोजे शाह के कोट क्षेत्र में धर्मवीर हकीकत की समाधि बनाई गई। स्वतंत्रता पूर्व सहस्त्रों लाहौर वासी वसंत के दिन वीर हकीकत की समाधि पर इकट्ठा होते थे। मेला लगता था और अपने श्रद्धा सुमन चढ़ाते थे। Vasant Panchami का दिन। Vasant Panchami के दिन पीले वस्त्र पहनने की प्रथा थी। वह प्रथा आज नगरों में लुप्त हो गई है। गांव में अवश्य अब भी उसका कुछ प्रभाव दिखाई देता है। बसंती हलवा, पीले चावल तथा केसरिया खीर खाकर आज भी Vasant Panchami पर उल्लास उमंग प्रकट होता है। परिवार में प्रसन्नता का वातावरण बनता है। वसंत हृदय के उल्लास, उमंग, उत्साह और मधुर जीवन का द्योतक है। इसीलिए Vasant Panchami के दिन नृत्य, संगीत, खेलकूद प्रतियोगिताएं तथा पतंगबाजी का आयोजन होता है। वसंत मेले लगते हैं। Vasant Panchami प्रतिवर्ष आती है। जीवन में वसंत आनंद ही यशस्वी जीवन जीने का रहस्य है। यह रहस्य उद्घाटन कर जाता है। उपसंहार। Vasant Panchami मौसमी त्योहारों में से एक त्यौहार है। Vasant Panchami बसंत मौसम के आगमन का प्रतीक है। यह सर्दियों के जाने के बाद आता है। Vasant Panchami के दिन सभी लोग बड़े उत्साह उमंग के साथ दिखते हैं। Vasant Panchami साल का पहला त्यौहार होता है। सभी जगह पीले वस्त्र में लोग नजर आते हैं। जहाँ भी देखें हरियाली नजर आती है। सचमुच बड़ा ही सुंदर त्यौहार है Vasant Panchami. धन्यवाद।